बच्चा हो या बुड़ा, मर्द हो या औरत, इलेक्ट्रोनिक मीडिया हो, सोचल मीडिया हो या प्रिंट मीडिया हो आज हर जगह से एक ही नाम देखने को और सुनने को मिलता है मोदी, मोदी, मोदी कोई Mr. Modi को गाल्या दे रहा है तो कोई Mr. Modi को मसीहा बना कर बैठा है तो आज का ये वीडियो मैं उन लोगों के लिए बना रहा हूँ जो Mr. Modi को मसीहा बना कर बैठे So through this video today I will prove it to you that Mr. Modi is no मसीहा बड़ चब Mr. Modi देश के प्रधान मंतरी नहीं थे तो 1 अपरेल 2010 में कॉंग्रेस ने GST भी लाभू किया जब कॉंग्रेस ने GST भी लाभू किया और देश के प्रधान मतरी Mr. Modi नहीं थे तब Mr. Modi का GST के बारे में क्या कहा था आईए सुनते हैं GST के समन में गुजरात सरकार ने और भारती जलता पार्टी का स्टैंड बहुत साफ है GST के समन में हमने कहा है कि आपकी GST का सपना तब तक पूरा नहीं होता तब तक साकार नहीं हो सकता जब तक कि आप पूरे देश में टेश्ट पेर के साथ IT इंफरस्टेटर का नेटवर्क नहीं बनाता GST कभी सफल नहीं हो सकता GST कभी सफल नहीं हो सकता जी हाँ जैसा कि हम ने देखा कि Mr. Modi ये कहते है कि GST इस देश में कभी नहीं आ सकता और GST इस देश के लिए हानिकारत है पर अब जब Mr. Modi देश के प्रढ़ान मंत्री बन गए है तब उनका GST के बारे में क्या कहना है आईए सुनते हैं GST का मतलब है Great Step By In India GST का मतलब है Great Step Towards Transformation अब Mr. Modi जब देश के प्रढ़ान मंत्री बन गए है तब वो कहते है कि GST is Great Step Towards Transformation और Great Step Towards Transparency तो इससे यही साबित होता है कि Mr. Modi देश का भलाई नहीं चाहते है जब वो ऑपोसिशिन में थे तो वो ऑपोसिशिन वाली काम कर रहे थे अब जब वो प्रढ़ान मंत्री बन गए है तब वो GST के लिए बोल रहे है तो इससे यह साबित होता है कि Mr. Modi देश के प्रढ़ान मंत्री नहीं बने थे और Congress FDI यानि कि Foreign Direct Investment लागू करने की कोशिश करता है और Mr. Modi तब ओपोसिशिन में थे तब उनका FDI के बारे में क्या के रहे था आईए सुनते हैं भाईयों बेनों कल प्रढ़ान मंत्री नहीं जो इन दिनने किये हैं जो इन दिनने चुकाने वाले हैं अब किराना कौन बेचेगा विदेशी नो चाहे कौन बेचेगा विदेशी चावल कौन बेचेगा विदेशी यहूं कौन बेचेगा हल्डी कौन बेचेगा मिर्ची कौन बेचेगा इसके लिए विदेशों के लिए दरवाजे खोल दिये हमारे देश के छोटे छोटे व्यपारियों के दुकानों पे ताले लग जाएगे ये निर्ण दिल्ली में बैठी हुए सरकार ने किया है जी हाँ, जैसा कि हमने सुना कि मुस्तर मोधी ये कहते हैं कि अगर देश में FDII आ गया तो देश का किराना हो, चाय हो, हल्दी हो या चावल हो हर कोई विदेशी बेचेगा और चो छोटे-मोटे वैपारी ये देश के वो बरबाद हो जाएगे पर जी नहीं, जब मिस्तर मोधी देश के प्रधानमंत्री बन जाते है तब उन का एंगिया के बारे में क्या के नहीं, आईए सुनते है भारत में भी बहुत बड़ी मात्रा में विदेशी पूजी की ज़रुवत है और जब मैं FDI कहता हूँ तो मेरे दिमाग में FDI एक साथ दो विशे लेके चलती है दुनिया की नजरों में FDI है फॉरें डारेक इंवेस्टमेंट लेकिन उस समय मेरे दिमाग में है First Develop India फॉरें डारेक इंवेस्टमेंट की आवशेक्ता है जी हाँ, Mr. Modi कहते है कि देश को FDI की जरूरत है Mr. Modi कहते है कि FDI एने First Develop India Ladies and Gentlemen, once again This is what we call his hypocrisy जब वो उपोजिशन में थे, तो उपोजिशन वाली काम कर रहे थे, अग्रीश। So one person who has two faces, one person in two different position acts in two different ways. This is a sign of a hypocrite. So hence, proven ladies and gentlemen that this man is no masiha. Modi ये कहते हैं कि उनको देश की एक particular community की और तो को उनका हग दिनाना है. पर जो लोग ये वीडियो देख रहे हैं मैं उनसे ये कहना चाहता हूँ कि जब Mr. Modi अपना एफिडवेट भरते हैं State Assembly election के लिए तो उसमें वो mention करते हैं कि I am single. पर एक साल बाद 2014 में जब वो Central election की एफिडवेट भरते हैं तो उसमें लिखते हैं I am married. Ladies and gentlemen, this man is not sure about his marital status. Mr. Modi अपनी wife जशुदा बेर को आज तक उनकी हग नहीं दे पाएं तो बाकी देश की औरतों को उनका हग कैसे दिलाएंगे? Ladies and gentlemen, try and understand that this man is low masiha but he is a simple hypocrite man. आप जो वीडियो देख रहे हैं ये आपको मुझ पर बहुत जादा गुसा रहा होगा. सारी भक्तों को मुझ पर बहुत जादा गुसा रहा होगा कि ये क्या कह रहा है? मैं बस आप से सारी भक्तों से सर्फ एक बात कहना चाहता हूँ. एक बार अपना हाथ अपने दिल पर रखकर एक सवाल कर ले. कि ये जो बच्चा आज वीडियो में कह रहा है क्या वो सही कह रहा है और गलत कह रहा है? जी हाँ, अगर मैं गलत कह रहा हूँगा को मेरी वीडियो को मुझ देखे आप. बढ़ हाँ, अगर मैं सही कह रहा हूँगा, तो इस आप सथोप सुपोटिं Mr. Modi and stop giving the tag and the label of Masihah because he is not a Masihah, he is a dirty politician. Thank you so much.